नमस्कार, आप देख रहे हैं Desh Rojana. मैं हूं बेनजीर हाशमी। खबरों की शुरुआत करेंगे पहले कुछ ताज़ा सुर्खियों के साथ, फिर बात करेंगे हरियाणा की बड़ी और खास खबरों की। नहीं थम रही मणिपुर की आग, फिर भड़की हिंसा। जिरीबाम में पांच लोगों की हुई मौत। इंफाल में मणिपुर राइफल्स हेडक्वार्टर पर भीड़ का हमला। दिल्ली शराब नीति घोटाले में सीबीआई ने अपनी पांचवी जांच पूरी की। जांच एजेंसी ने राउज एवेन्यू कोर्ट में पांचवी और आखिरी चार्जशीट पेश की। सीबीआई का आरोप, अरविंद केजरीवाल शराब नीति बनाने और उसे लागू करने के आपराधिक साजिश में शुरू से शामिल। हरियाणा विधानसभा चुनाव के लिए कांग्रेस ने देर रात दो लिस्ट में बत्तीस उम्मीदवारों का किया ऐलान। पार्टी ने भूपेंद्र सिंह हुड्डा समेत अपने सभी 28 सीटिंग विधायकों पर फिर से जताया भरोसा। एमपी राजस्थान समेत 28 राज्यों में आज तेज बारिश का अलर्ट जारी, तो वहीं अजमेर में 25 से ज्यादा स्कूलों के बच्चे बाढ़ में फंसे। जबलपुर रेलवे स्टेशन के पास हादसा, सोमनाथ एक्सप्रेस के दो डिब्बे पटरी से उतरे, सभी पैसेंजर सुरक्षित। बात करें सोने चांदी के भाव की, तो इस हफ्ते चांदी सोने में रही गिरावट। चांदी एक हजार छह सौ इक्यासी गिरकर तिरासी हजार तीन सौ अड़तीस रुपये प्रति किलो पर आई, तो सोना इकहत्तर हजार नौ सौ इकतीस प्रति ग्राम पर हुआ। ये थी दिन भर की ताज़ा सुर्खियां। अब बात करते हैं हरियाणा की खास खबरों की। हरियाणा में कांग्रेस ने शुक्रवार रात विधानसभा उम्मीदवारों की पहली सूची जारी कर दी है। दरअसल इस सूची में बत्तीस नाम हैं, जिनमें अट्ठाईस मौजूदा विधायकों को कांग्रेस ने दोबारा टिकट दिया है। वहीं दो हज़ार उन्नीस में हारे कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष उदयभान, जुलाना से विनेश फोगाट और शाहबाद से रामकरण काला और नीलीखेड़ी से धर्मपाल गोदर को टिकट दिया गया है। खास बात यह है कि बत्तीस सीटों पर कांग्रेस के सात सौ तिरानवे नेताओं ने आवेदन किया था, जिनमें सात सौ इकसठ का टिकट काट दिया गया। वहीं अट्ठावन सीटें ऐसी हैं जहां कांग्रेस पहले ही हारी थी। इन सीटों पर उन्नीस सौ पैंतालीस लोगों ने आवेदन किया हुआ है, जिनमें पूर्व विधायक और कांग्रेस पदाधिकारियों से लेकर पूर्व चेयरमैन तक शामिल हैं। वहीं पार्टी ने प्रदेश के बाईस में से छह जिलों के लिए एक भी उम्मीदवार का ऐलान नहीं किया है। इन सीटों पर कांग्रेस को सबसे ज्यादा बगावत का डर है, इसी कारण कांग्रेस ने इन सीटों पर नामों को होल्ड कर दिया। हिसार, फतेहाबाद, भिवानी, दादरी, कैथल, गुरुग्राम जिले इनमें शामिल हैं। लिहाजा इन सीटों में किसी के टिकट की घोषणा नहीं की गई। हालांकि लोकसभा चुनाव में इन जिलों में कांग्रेस का प्रदर्शन अच्छा था।
दिल्ली से सटे सोनीपत में आज सुबह बड़ा रेल दुर्घटना हो गई। दरअसल जिले से गुजरने वाले रेलवे ट्रैक पर दर्दनाक हादसा हुआ। आपको बता दें, शताब्दी ट्रेन की चपेट में आने से 11 गाय की मौत हो गई। वहीं घटना के बाद इलाके में सनसनी फैल गई। बताते चले कि जहारी गांव के फाटक पर रेलवे ट्रैक पर खेतों से चारा खाती हुई गायों का एक झुंड आ गया था। हादसे की सूचना मिलते ही सोनीपत पुलिस, आरपीएफ और गोरक्षा दल के कार्यकर्ता मौके पर पहुंचे। गायों के शवों को रेलवे ट्रैक से हटाया गया। हादसे के बाद दिल्ली अंबाला और अंबाला दिल्ली रेलवे ट्रैक कई घंटे तक बाधित रहा। सोनीपत आरपीएफ थाना पुलिस मामले की गंभीरता से जांच में जुटी है और लापरवाह मालिक के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की बात कह रही है। पहलवान विनेश फोगाट और बजरंग पुनिया के कांग्रेस में शामिल होने पर भारतीय कुश्ती महासंघ के पूर्व अध्यक्ष और बीजेपी नेता बृजभूषण शरण सिंह ने प्रतिक्रिया दी है। दरअसल उन्होंने कहा कि ये घटनाक्रम साबित करता है कि पहलवानों का पूरा आंदोलन उनके खिलाफ कांग्रेस की पूरी साजिश थी। बता दें, बृजभूषण ने कहा कि जब जंतर मंतर पर पहलवानों का विरोध शुरू हुआ था तो उन्होंने दावा किया था कि ये खिलाड़ियों का आंदोलन नहीं है, इसके पीछे कांग्रेस की साजिश है, जिसका नेतृत्व भूपेंद्र सिंह हुड्डा कर रहे थे। साथ ही उन्होंने ये आरोप लगाया कि पहलवानों का विरोध महिलाओं की गरिमा के लिए नहीं था। उन्होंने कहा कि विरोध के कारण हरियाणा की बेटियों को शर्मिंदगी का सामना करना पड़ रहा है। साथ में ये भी कहा कि मैं बेटियों के अपमान का दोषी नहीं हूं, अगर कोई बेटियों के अपमान का दोषी है तो वह बजरंग और विनेश है, और जिसने इसकी पूरी कहानी लिखी है भूपेंद्र सिंह हुड्डा इसके लिए जिम्मेदार है। टोहाना विधानसभा सीट से भाजपा का टिकट मिलने के बाद प्रत्याशी देवेंद्र सिंह बबली ने अब रूठों को मनाने की पहल शुरू कर दी है। दरअसल रिश्ते में दादा लगने वाले और भाजपा के कद्दावर नेता सुभाष बराला से मिलने उनके घर पहुंच गए। आपको बता दें कि सुभाष बराला और देवेंद्र सिंह बबली शुरू से ही एक दूसरे के धुर विरोधी रहे हैं। राजनीति में लंबे समय से दोनों का छत्तीस का आंकड़ा चलता आ रहा है। देवेंद्र बबली कांग्रेस से टिकट नहीं मिलने के कारण सोमवार को भाजपा में शामिल हुए। सुभाष बराला का भाजपा में बड़ा कद है, इसीलिए बबली को आखिरकार अपने दादा को मनाने के लिए जाना पड़ा, जहां आज नामांकन भरने से पहले अनाज मंडी में जनसभा की गई, जिसको लेकर जो बैनर बनाया गया है उसमें राज्यसभा सांसद सुभाष बराला, पार्टी के जिलाध्यक्ष बलदेव ग्रोहा का भी फोटो लगाया गया है, ताकि पार्टी प्रोटोकॉल को पूरा किया जा सके। वहीं भाजपा की लिस्ट जारी होने के बाद पार्टी पदाधिकारियों में फैली बगावत थमने का नाम नहीं ले रही है। दरअसल कालांवाली से पूर्व विधायक बलकौर सिंह ने शनिवार को हरियाणा में भारतीय जनता पार्टी से इस्तीफा दे दिया और कांग्रेस में शामिल होने की योजना बना रहे हैं। बता दें, बलकौर सिंह ने भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष मोहनलाल बडोली को अपना इस्तीफा सौंपते हुए कहा कि मुश्किल समय में पार्टी का साथ देने के बावजूद उन्हें पार्टी में उचित सम्मान नहीं मिला। बताते चले कि पूर्व विधायक ने कहा कि मैंने पार्टी के लिए पूरे दिल से काम किया है और मुश्किल परिस्थितियों में भाजपा का झंडा ऊंचा रखा है। इसके बावजूद मुझे संगठन या सरकारी पद पर सम्मान नहीं दिया गया। तो ये थी कुछ ताज़ा सुर्खियों के साथ हरियाणा की बड़ी खबरें। कल फिर होगी मुलाकात ऐसी ही खास खबरों के साथ। तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए Desh Rojana. नमस्कार।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।